तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मिनी अटेंप्ट की ओनलाइन क्लासिस में तो जैसा कि आप जानते हैं कि मिनी अटेंप्ट एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर एनाटॉमी फिजिलोजी से रेलेटेड फ्री लेक्चर्स आपको मैं रेगुलर दे रहाँ तो आज की क्लास शुरू करने से पहले हम एक छोटे से कोट के साथ में एक छोटे से सुविचार के साथ में इस क्लास को सुरू करेंगे तो देखिए वो क्या है हम तब तक नहीं हारते जब तक हम कोशिस करना नहीं छोड़ते इस बात को हमेशा याद रखिएगा कि जब तक हम किसी भी कारे के पीछे लग जाते हैं किसी भी काम को करने के पीछे लग जाते हैं और उसमें एक बार हम हार गए तो उससे डरना नहीं है, रुकना नहीं है, हमें लगातार कोसिस करते रहना है, लगातार उस काम को आगे बढ़के करना है, अगर हम रुक गए तो वो काम कभी भी नहीं हो सकता, तो ये कोट हमें यहीं सिखाता है, कि हमें कभी भी कोसिस रुकन नहीं चाहिए हमेशा काम करते रहिए इस समय लोगडाम का माहूल चल रहा है तो आप उससे डरिये मत घबडाईये मत क्योंकि यह आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है इसमें आपको पूरा फ्री टाइम मिल लाए पढ़ाई के लिए सेल्फ स्टडी के लिए अपने ग्लेंट्स के बारे हम थोड़ा वे जानने की कोसिस करेंगे कि ग्लेंट्स के ने कहते हैं ग्लैंट्स ऐसी द sentiments होते है सई उनके अंदर पाई जाती हैं जो किसी Other स्कृर्ट्ट प्रोटी में पाती हैं चिक है तो तो सिक्रेट करने वाली वाली जो और गड annos है उनको हम ग् कि दो टरह की कौन-कौन सी सबसे पहली एंडोक्राइब ग्लैंड और दूसरी होती है एक्जोक्राइब स्क्रेब्स क्या हैं एंडोक्राइब ग्लैंड्स वे ग्लैंड्स जनके अंदर कोई भी डड्क्रेशंट नहीं Allegra रखना ये कई बार question पूछा गया है हर कोई confuse करने के लिए आपसे भी पूछ सकता है कि उन glands का नाम मताई जिनमें duct नहीं होती तो उनका answer होगा endocrine glands ठीक है endocrine glands are the glands that do not consist ducts फिर बात आती है exocrine glands क्या है तो ध्यान दिजेगा exocrine glands वो glands होती है जिनके अंदर duct present होती है ठीक है जैसे उधारण के लिए pancreas जैसे लिवर तो यह सभी क्या है endocrine और exocrine दोनों के मैंने आपको उधारण दिए endocrine और exocrine glands pancreas कैसे वर करता है pancreas के अंदर ड़क्ट भी होती है और वो directly अपने secretions को blood में भी छोड़ता है तो अब बात आती है second point जो आपको दिखाई दे रहा होगा आपकी screen पर कि this secret hormones directly into the blood stream इसका मतलब क्या हुआ कि endocrine glands ऐसी glands होती है जो बिना duct के बिना duct की सायता से directly अपने secretions को hormones को कहा छोड़ देती है blood stream में माने रक्त परिसंचरण में हमारे blood में ठीक है चलिए next hormones अब बात आती है hormones की hormones क्या है मैंने भी आभी आपको बताया था के glands hormones secret करती है endocrine glands directly blood में ये छोड़ती है तो hormones क्या है hormones are the chemical hormones are the chemical substance that are released by the gland hormones क्या है hormones एक ऐसे chemical substance होते हैं ऐसी specialized proteins होती है जो किसी भी gland के त्वारा बनाई भी जाती है और secret की जाती है ठीक है याद रहेगा चलिए उसके बाद में they regulate and activate इसका main function क्या है they regulate and activate the cells of body part हमारे सरीर के अंदर जितनी भी glands हैं जितने भी other organs हैं जितनी भी cells हैं उन सभी को activate और उनको work कराने के लिए promote करने का काम यह hormones करते हैं ठीक है hormones के लिए special receptors हमारी body में पाई जाते हैं अलग-लग hormones के लिए ठीक है अभी हम आगे पढ़ेंगे कि कौन-कौन से hormones हमारी body में कौन-कौन सी gland से निकलते हैं ठीक है चलिए hormones are the first messenger of body अगला point आपको दिखाई दे रहा होगा hormones are the first messenger of body hormones को हम पहला messenger कहते हैं हमारी body का किसी वी work को करने के लिए हमारे brain को हमारे endocrine system को हमारी body cells को यह message करता है यह message provide करता है कि अब हमें कार करना चाहिए चलिए next अब आपको screen पर दिखाई दे रहा होगा functions of hormones अब हम बात करेंगे यह hormones के functions क्या हैं इनके कार क्या होते हैं ठीक है जैसे हर किसी इंसान का अलग roll होता है अलग work होता है ऐसे हमारी body के अंदर भी hormones का एक special काम है तो सबसे पहला function होता है hormones का food metabolism पहला work क्या है इसका food metabolism हमारे शरीर के अंदर भोजन की जो metabolism है metabolism means chemical reactions जिनके अंदर नए-ने formations हमारी body में होते हैं तो नए-ने formations होने के लिए hormones responsible होते हैं ठीक है चलिए next growth and development अगला functions क्या है growth and development हमारे शरीर की growth और उनको develop करने में हमारे hormones का एहम रोल होता है जैसे GH hormone उसका बहुती बड़ा रोल होता है ठीक है अगला function है controlling thrust and hunger thrust means होता है प्यास hunger means भूख तो भूख और प्यास इनको अभी coordination control यह hormones के according होता है next maintain the body temperature हमारे सरीर का जो तापमान है उसे भी maintain करते हैं next regulating mood and cognitive functions हमारे mood और psychology को भी hormones define करते हैं hormones उसको control करते हैं चीक है चलिए अगला है initiate the maintain sexual development and reproduction reproductive system जो कि हमने previous lecture में पढ़ा था तो उसका पूरा management उसको पूरा complete कराने में पूरा work कराने में हमारे hormones का regulation होता है ठीक है चलिए next अब हम बात करते हैं एक एक करके जो हमारी body में पाई जाने वाली glands है जिनमें से सबसे पहली glands आती है pitutary gland कौन सी gland pitutary gland यह master gland भी कही जाती हैं पर point लिखा हुआ है it is the master gland of body याद रखिएगा इसको हम master gland कहते हैं master हम किसे कहते हैं आपने पास्ट्रक की सुनी होगी ऐसी चावी जिससे सभी ताले खुल जाते हैं ऐसे ही pitutary gland एक ऐसी gland है जो हमारे सरीर की सभी endocrine glands को control भी करती है और उससे निकलने वाले hormones को regulate भी करती है याद रखिएगा ठीक है इसके दो लोब होते हैं इसमें दो चेंबर दो कमरे होते हैं जहां पर हार्मोन बनते हैं और निकलते हैं सबसे पहला है anterior lobe और दूसरा है posterior lobe आपके सामने एक diagram बड़ा सुन्दर सा diagram आपको देखाई दे रहा होगा उसमें आप देख सकते हैं anterior lobe और posterior lobe यह दोनों ही अलग-अलग hormones बनाते हैं ठीक है तो चलिए बात करते हैं anterior lobe की hormones की तो anterior lobe से लगबग साथ हार्मोन निकलते हैं कितने हार्मोन निकलते हैं anterior lobe से pituitary में seven याद रखिएगा यह कई बार पूछे जा सकते हैं और different different competitive exams में चाहे वो NEET का competitive exam हो चाहे वो nursing का हो चाहे medical का हो उन सभी exams में यह question इस तरीके से पूछा जाता है कि anterior lobe से कौन-कौन से hormones secret होते हैं जब आपको पता होंगे तभी तो answer कर पाएंगे तो चलिए एक-एक करके इनके नाम याद करते हैं सबसे पहला hormone जो की anterior pituitary से निकलता है उसका नाम होता है GH hormone कौन सा GH hormone पूरा नाम है इसका growth hormone जो growth कराता है दूसरा है thyroid stimulating hormone दूसरा hormone कौन सा है thyroid stimulating hormone TSH यह thyroid को stimulate करता है ठीक है अगला है ACTH अगला hormone कौन सा है आपको दिख रहा होगा ACTH adenocorticotropic releasing hormone कौन सा adenocorticotropic releasing hormone ठीक है चलिए अगला है PRL तो short में कहते हैं इसका पूरा नाम होता है प्रो लेक्टिन याद रखिएगा प्रो लेक्टिन पर बहुत important है इसको लिख लीजिए क कहीं भी कि प्रो लेक्टिन एक ऐसा hormone है जो मिल्क के production में help करता है memory glands के अंदर means breast के अंदर milk का formation करने के लिए responsible होता है जरूरी होता है ठीक है चले next follicle stimulating hormone अगला कौन सा है FSH follicle stimulating hormone next है LH luteinizing hormone अगला है melanocyte stimulating hormone melanocyte stimulating hormone एक ऐसा hormone है जो हमारे skin की darkness के लिए skin की color के लिए responsible होता है और हमारी biological clock को यह control करता है clear चले अब आगे बढ़ते हैं next hormones of posterior pitutory आपके सामने आपकी screen पर दिखाई दे रहे होंगे posterior pitutory के hormones वाई anterior के पढ़ लिए आप posterior के पढ़ेंगे तो posterior में सिर्फ दो hormone होते हैं posterior में होते हैं दो कौन कौन से सबसे पहला होता है ADH कौन सा ADH जिसका पूरा नाम होता है anti diuretic hormone ठीक है इसी को हम बैसोप्रेसिन भी कहते हैं क्योंकि sometime यह ऐजे बैसोप्रेसिन काम करता है body के अंदर water का regulation करता है ठीक है next oxygen hormone अगला कौन सा है oxygen hormone इस पर भी competitive exam में कई बार question करता है तो इसका work होता है during labor delivery के दौरान यह uterus को contract करता है जिससे baby आसानी से pass out हो सके deliver हो सके और दूसरा during lactation period जिस समय mother lactation period में होती है उस समय जब baby breast को सक करता है निपल को शक करता है तो उस समय यह secret होता है निकलता है और ejaculation of milk के लिए जरूरी होता है ठीक है तो prolactin और oxyt oxytocin दोनों एक साथ काम करते हैं prolactin work करता है milk को बनाने में लेकिन निकालने में या ejaculate करने में यह oxytocin help परता है चलिए अब next अगली gland आती है thyroid gland कौन सी gland thyroid gland एक सुंदर सा डाइगराम आपको नीचे दिखाई दे रहा होगा thyroid gland यह हमारे गले में पाई जाती है कहां पाई connection को हम इस तमस कहते हैं क्या कहते हैं उस connection को इस तमस ठीक है इससे निकलने वाले hormones कितने हैं इससे निकलने वाले 3 हॉर्मोन हैं कितने hormone तीन और एक main point जो आपको याद रखना है कि thyroid gland हमारे शरीर के BMR को basal metabolic rate को और पूरी metabolism को control करता है तो इसे याद रखिएगा इसे note कर लो इस्टाइब छीज को ठीक है, चलिए, तो सबसे पहला हॉर्मॉन है इसका T3, दूसरा है T4 और तीसरा है केल्सी टोनिन, तो T3 का जो अधर नेम है वो है ट्राई आईडो थायरोनिन, क्या है उसका अधर नेम, ट्राईडो थायरोनिन, T4 उसका अधर नेम होता है Tetra-Ido-Thironin क्या होता है Tetra-Ido-Thironin ठीक है और next है Kelsey Tonin तो याद हो गया चलिए next अब बात करेंगे हम hormones of parathyroid gland hormones of parathyroid gland ठीक है parathyroid glands के hormones के बारे में तो आपको screen पर दिखाई दे रहे होंगे इससे सिर्फ एक ही hormone निकलता है जिसका नाम होता है parathyroid hormone या parathy gland sorry parathy hormone चीक है याद रहेगा नीचे आपको मैंने दिखाने की कोशिस की एक सुन्दर से डाइगराम के थू एक अच्छा सा डाइगराम आपको नीचे दिखाई दे रहा होगा कि जो thyroid है just उसी के पीछे की तरफ चार आपको dot दिखाई दे रहे होंगे चार पीले पीले से dot दिखाई दे रहे होंगे ये चारो ही क्या है ये चारो ही parathyroid gland है जो किसमे help करते हैं ये parathyroid hormone बनाने में और उसको secret करने में help करते हैं ठीक है total कितने होते हैं ये चार चले next अब बात करेंगे हम pancreas की तो pancreas क्या है pancreas एक endocrine और exocrine दोनों ही gland की तरह वर्क करता है exocrine endocrine हम discuss कर चुके हैं ऐसी gland जिसके अंदर duct present होती है उन्हें exocrine कहते हैं और endocrine के अंदर duct नहीं होती तो ये दोनों की तरह वर्क करता है तो जो pancreas है वो कहां पाया जाता है abdominal cavity में पाया जाता है ठीक है अगर आपको इसके बारे में detail जानकारी चाहिए तो इसकी हमारी YouTube चैनल पर mini attempt पर ही एक पूरा lecture in digestive system के उपर पूरी series complete है ठीक है तो आप उसे वहां जा करके देख सकते हैं मैं आई बटन में भी आपको यह शो करा दूँगा ठीक है चलिए तो अब बात करते हैं hormones of pancreas pancreas के hormones ठीक है तो इससे निकलने वाले main चार hormones होते हैं पहला hormone होता है insulin, दूसरा होता है glucagon, तीसरा होता है somatostatin और चौता है pancreatic polypeptidase ठीक है, पहला है insulin जो glucose को down करता है blood के अंदर दूसरा है glucagon, यह क्या करता है glucose को up कर देता है अगला somatostatin, यह पूरे pancreas को control करता है उसके endocrine function को control करता है अगला है pancreatic polypeptidase यह pancreas को होर्मोन है और नीचे आप diagram देख सकते हैं उस diagram के थुरू मैंने आपको pancreas देखानी की कोसिस की है जो की गॉल ब्लेडर के पास में और डुटिनम के पास में होता है नजदीक होता है चलिए अब हम आगे बात करते हैं next hormones of testis जो testis है testis माने हंदी में हम उनको क्या कहते हैं testis मेल रिप्रोड़क्टिव और्गंस में आते हैं मेल रिप्रोड़क्टिव ग्लेंड्स में आते हैं बहुत ही मुख्य रोल है मेल के अंदर क्योंकि ये एक special hormone secret करते हैं जिसका नाम होता है testis ट्रॉन जो responsible होता है male nest के लिए male के अंदर sexual activities के लिए male के अंदर secondary sexual characters को develop होने के लिए clear तो याद हो गया आपको चले next चलते आगे hormones of ovary ये भी female के अंदर जैसे male के अंदर testis था ऐसे female के अंदर ovary sexual reproductive gland है इससे दो hormone निकलते हैं estrogen एक progestron नीचे आप diagram में देख सकते हैं ये ovary का diagram है इसमें follicular phages sow करे गए हैं तो estrogen progestron ये दो hormone है जो females में secondary sexual characters के लिए responsible होते हैं चले next अब बात आती है hormones of pineal gland की ये pineal gland क्या है ये हमारे brain में पाई जाती है brain के निचले हिस्से में ये होती है pineal gland जिससे एक hormone निकलता है उसे हम mella tonine कहते हैं जो biological clock को control करता है चले next अब बात आती है hormones of thymus की तो hormones of thymus दो hormones निकलते हैं thymus gland से एक thymocene एक thymine कौन-कौन से एक thymocene एक thymine ठीक है नीचे आप देख सकते हैं ये thymus gland है और ये thymus gland बली special है special क्यों है कि ये puberty के time पर या after the puberty ये atrophy में चली जाती है यानि अपना size घठा देती है अपने functions को घठा देती है before the puberty ये काई में help करती है ये help करती है immunity देने में ठीक है टी लिंपो साइट को mature करने में और ये present होती है हमारे हर्ट से just ऊपर कहां हर्ट से just ऊपर next बात आती है hormones of adrenal cortex adrenal cortex ये adrenal gland का हिस्सा है adrenal gland क्या है ये एक specialized gland है जो kidney के ऊपर पाई जाती है हमारी kidneys के ऊपर पाई जाने वाली glands को adrenal gland कहते हैं या इनका दूसरा नाम होता है suprarenal gland adrenal cortex और medulla इसके दो पाट होते हैं cortex से तीन हर्मोन निकलते हैं कौन-कौन से याद करिए सबसे पहला है मिन्नेलो कोटिकोईड दूसरा है ग्लूको कोटिकोईड और तीसरा है सेक्स हर्मोन कौन-कौन से मिन्नेलो कोटिकोईड ग्लूको कोटिकोईड और सेक्स हर्मोन ठीक है चलिए next आगे चलते हैं अब बात आती है hormones of adrenal medulla adrenal gland का दूसरा पार्ट जो की medulla होता है और medulla inner पार्ट होता है इससे दो हर्मोन निकलते हैं एक adrenaline एक noradrenaline जो adrenaline है उसका दूसरा नाम होता है epinephrine और noradrenaline का नाम होता है norepinephrine याद रहेगा ये दोनों ही हमारी बाड़ी में stimulations के लिए वर्क करते हैं इनको hormones of fight and flight भी हम कहते हैं चलिए next अगला है hormones of kidney अब हमारी जो kidney है उससे कौन-कौन से hormones निकलते हैं तो kidney से तीन hormones निकलते हैं पहला renin दूसरा erythropoietin और तीसरा निकलता है 1,25 dihydroxy chloro-calciferol जो की vitamin D में help करता है तीसरे नम्मर का जो hormone हमने बात करी 1,25 dihydroxy chloro-calciferol ये का है में help करता है ये help करता है vitamin D के formation में और erythropoietin करता है blood के formation में ठीक है और renin water के balance को control करता है चलिए आगे अब बात आती है हमारे hurt के बारे में सायद आपको पहली बार आपने सुना हो अब आते हैं hormones of placenta की तरफ तो placenta में से कौन-कौन से hormone secret होते है तो पहला निकलता है human chorionic glonadotrophin दूसरा निकलता है human placental lactogen या human chorionic somatotrophin तीसरा निकलता है estrogen and चोथा निकलता है प्रोजेस्टरन ये चारो ही हार्मोन during gestation period बहुत ही help करते हैं मदद करते हैं और placenta इसको secret करता है नीचे आपको diagram दिखाई दे रहा होगा ये diagram किसका है placenta का तो इसी के साथ मैं हमारा आज का lecture complete हुआ याद रखिएगा अगर आप हमारे channel पर नए हैं तो पहले उसे subscribe करें हमारी videos को share करें जादा से जादा share करें जिससे lockdown में lockdown जैसे इस्तिती में लोगों को आपके साथियों को आपके दोस्तों को anatomy physiology related video पढ़ने का मौका मिले और वो अच्छे से अपनी knowledge को gain कर सकें और इस lockdown को आप अपनी opportunity बनाईए अगर आपने इसको opportunity बनाया तो आप निश्चित growth करेंगे और अपने लक्ष में सफल होंगे Thank you very much